So guys welcome back to my YouTube channel Sarkari tech पर। तो दोस्तों आपको बता दें कि कल यूजी सेशन 2021 से 24 वालों का Merit list आने वाला था, यानी 6 तारीख को आने वाला था, लेकिन रात तक बीत गई लेकिन कोई भी Merit list पब्लिश नहीं हुआ। तो दोस्तों ये ये पता नहीं ऐसा कॉलेज क्यों कर रहा है, यूनिवर्सिटी द्वारा क्यों किया जा रहा है, अभी तक इसके बारे में कोई अपडेट तो नहीं दिया गया है यूनिवर्सिटी के द्वारा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं vbu का ये ऑफिशियल साइट है और यहाँ पे देख सकते हैं जो है एमएड का सिर्फ Merit list को पब्लिश किया गया है, जो कैंडिडेट सिलेक्ट हुए थे यहाँ से देख सकते हैं। ये रहा हमारा एमएड का जो है Merit list आ चुका है, यदि आप लोग नहीं देखें तो इसको भी देख लीजिएगा। और दोस्तों अभी तक यूजी वालों का क्यों नहीं आया इसके बारे में कोई अपडेट अभी तक नहीं दिया गया है, तो हम लोग देखते हैं और एक बार chancellor portal में क्या दिया गया है। तो दोस्तों आपको बता दें ऐसा में पता नहीं प्रत्येक बार यही कॉलेज का एक टेक्निकल इशू है या फिर लापरवाही है, पता नहीं है क्यों ऐसा हो रहा है। अभी तक जो है Merit list नहीं आया है और सभी बच्चे इंतजार किए जा रहे हैं। यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं हम एकेडमिक ईयर सेलेक्ट कर रहे हैं, 2021 सेलेक्ट कर ले रहे हैं और यहाँ पे देख सकते हैं एडमिशन नोटिस के तहत मैंने Merit list को सिलेक्ट कर लिया। ठीक, Merit list को सिलेक्ट करने के बाद यूनिवर्सिटी हमने सिलेक्ट कर दिया vbu, देख सकते हैं vinoba_bhave_university hazaribagh को सिलेक्ट कर लिए हम। उसके बाद दोस्तों यहाँ कॉलेज सेलेक्ट किए या नहीं किए यहाँ पे खुद ब खुद आ जाता है सारे कॉलेज। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक आया झुमरी तिलैया कॉमर्स कॉलेज कर्मा, इसके लिए Merit list आ चुका है, लेकिन अभी जो है कोलंबस के लिए और vbu वालों के लिए कोई भी Merit list नहीं पब्लिश हुआ है। या फिर देख सकते हैं यहाँ पे आया है vinoba_bhave university Ghaghara science college Bagodar, इसके लिए आ गया है। और तो ये फोर्थ Merit list ये पहले का पब्लिश हुआ, लेकिन कल जो पब्लिश होना था छह तारीख को उसका कोई अपडेट अभी तक नहीं दिया गया है और पता नहीं कब तक आएगा। देखते हैं, कभी-कभी ये जो है रात को भी पब्लिश कर देती है, लेकिन ये जो कल पब्लिश होना था तो आज तक तो पब्लिश हो जाना चाहिए था, क्योंकि अगले बार भी यही टेक्निकल इशू था या पता नहीं फिर कॉलेज का लापरवाही होगा। हमें तो लगता है कॉलेज का ही लापरवाही है, टेक्निकल इशू तो ऐसा कुछ होना नहीं चाहिए, बट ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको बता दें कि Merit list कल ही आना था और आज से एडमिशन शुरू था, इसके लिए एडमिशन मैंने आपको नोटिस भी दिखाता हूँ। सो गाइज देख सकते हैं ये था vbu का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। इसमें देख सकते हैं ये पब्लिश हुआ था 29 तारीख को, यहाँ पे देख सकते हैं उनतीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, और इसमें बताया गया था कि उन्हीं सेमेस्टर 2021 से 24 यानी सेशन 2021 से 24 में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप यूजी सेमेस्टर 1 में ले सकते हैं। और यहाँ कॉलेज दिया हुआ था और कॉन्स्टिट्यूटेड कॉलेज और सब्जेक्ट दोनों दिया हुआ था। तो जोन कॉलेज में जो सीट खाली था यानी कोई सब्जेक्ट में सीट वैकेंट था उसके लिए निकाला गया था। देख सकते हैं यहाँ बहुत सारे कॉलेजेस थे और बहुत सारे सब्जेक्ट, तो इसमें रामगढ़ कॉलेज भी था, मारखम कॉलेज भी था और केबी वुमेन्स कॉलेज हजारीबाग था। ऐसे करके पूरे यहाँ से देख सकते हैं। आपको बता दें कि 30 कॉलेजेस थे, 30 कॉलेजेज में जो है एफिलिएटेड कॉन्स्टिट्यूएटेड कॉलेज बारह थे और एफिलिएटेड कॉलेज यहाँ से देख सकते हैं तीस थे। तो बारह और तीस इधर हो गया, तीस और उधर दस, चालीस, दो बयालीस कॉलेजेस का पूरा था। और इसमें देख सकते हैं जो एडमिशन ओपन हुआ था ये तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से को शुरू हुआ था एप्लीकेशन करना और तीन तारीख को लास्ट था, यानी तीन बारह दो हज़ार इक्कीस को लास्ट था। और पब्लिकेशन ऑफ Merit list छः तारीख बारह, छः बारह दो हज़ार इक्कीस यानी कल का डेट दिया हुआ था, लेकिन अभी तक जो है Merit list पब्लिश नहीं किया गया है। और एडमिशन का डेट जो है बारह, यहाँ देख सकते हैं सात बारह दो हज़ार इक्कीस यानी आज से एडमिशन शुरू था और बारह तारीख तक लास्ट था। और जो है last date of verification of certificate जो दिया हुआ था वो सोलह तारीख को था। तो दोस्तों ऐसा में लापरवाही करने से पता नहीं स्टूडेंट का क्या हाल हुआ होगा अभी तक, सभी तो इसी इंतजार में होंगे, पता नहीं क्यों ऐसा कॉलेज करता है। यदि क्या आप लोगों को ये जो सिस्टम है आपको अच्छा लगता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये जो सिस्टम है ख़राब है या फिर अच्छा। ऐसा नहीं करना चाहिए था, अभी तक कॉलेज को पब्लिश कर देना चाहिए था। हाँ, अगले बार भी जो हुआ था एक दिन डिले कर दिया गया था, मतलब सर को पूछने पर बताया गया था कि सर बोले थे कि एक दिन लेट हो जाता है कभी-कभी, तो एक दिन तो पार हो गया लेकिन अभी तक पब्लिश नहीं हुई है। और देखते हैं आज शाम तक क्या होता है, आशा करते हैं आज शाम तक पब्लिश हो जाना चाहिए और यदि नहीं हुई तो फिर कॉलेज पर एक्शन लेना होगा या तो फिर कॉलेज के सर से बात कर कर आप लोगों को नोटिस जरूर करेंगे। तो दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अभी तो उसके बारे में कोई जानकारी हम आपको नहीं दे पा रहे हैं तो अभी के लिए माफ़ी चाहता हूं, लेकिन मैं आपको हमेशा ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट देता रहता हूं। आप चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं, सारे अपडेट आपको वहां पे मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।